नमस्कार विद्यार्थियों, बीएससी तृतीय वर्ष की कक्षा में आपका हार्दिक अभिनंदन। आज हम फिरोमोन्स का पार्ट टू का अध्ययन करेंगे, जिसमें इफ़ेक्ट ऑफ फिरोमोन्स देखेंगे। मैं प्रेम सिंह चौहान, सह आचार्य प्राणीशास्त्र, सेठ रंगलाल कोठारी राजकीय महाविद्यालय राजसमंद से। इफ़ेक्ट ऑफ फिरोमोन, फिरोमोन के प्रभाव। फिरोमोन के दो प्रकार के प्रभाव होते हैं। पहला प्रभाव मोचक व्यवहार कहलाता है, दूसरा प्राइमर प्रभाव कहलाता है। मोचक व्यवहार के अंतर्गत जंतु के केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को उद्दीप्त करके उससे व्यवहार उत्पन्न किया जाता है और वो व्यवहार जो तुरंत परिवर्तन लाता है उसे मोचक व्यवहार कहते हैं। दूसरा प्रभाव प्राइमर प्रभाव कहलाता है। यदि फिरोमोन को कोई रिसेप्टर ग्रहण करे और किसी कार्य के समूह को परिवर्तित कर देता है, जिसके बाद उपयुक्त उद्दीपन जंतु में किसी विशेष प्रकार का व्यवहार अभिव्यक्त होता है, तो इस प्रकार के प्रभाव को प्राइमर प्रभाव कहा जाता है। सीधा केंद्रीय तंत्रिका तंत्र क्विक रेस्पॉन्स आता है, उसे मोचक व्यवहार कहते हैं। रिसेप्टर्स के द्वारा किसी उद्दीपन को ग्रहण करके जो कार्य के समूह को परिवर्तित कर देता है, उसके पश्चात जंतु किसी उद्दीपन के प्रति जो व्यवहार अभिव्यक्त करता है उसे प्राइमर प्रभाव कहा जाता है। फिरोमोन्स के प्रभाव, प्राइमर प्रभाव को एक एग्जाम्पल हम देते हैं। जब एक जंतु के द्वारा फेरोमोन्स को स्रावित किया जाता है, स्थापित नहीं है ये स्रावित किया जाता है, तो दूसरे जंतु को उस फेरोमोन्स के समझा जाता है। दूसरे जंतु के केंद्रीय तंत्रिका तंत्र प्रति, प्रतिक्रिया करता है, जिससे कार्य की गतिविधियों में परिवर्तन आता है। दूसरे जंतु का केंद्रीय तंत्रिका तंत्र किसी विशेष व्यवहार के लिए तैयार होता है, फिर वे उपयुक्त उद्दीपन मिलने पर उस व्यवहार को अभिव्यक्त करता है। इसे फेरोमोन के प्रति विलंबित प्रभाव या मोचक प्रभाव से यह भिन्न प्रकार का है और इसे प्राइमर प्रभाव कहा जाता है। फिरोमोन्स के प्रभाव में रिलीजर प्रभाव या मोचक रिलीजर प्रभाव अपन यूँ कहते हैं कि जब एक जंतु फेरोमोन के प्रभाव के कारण दूसरे जंतु के तंत्रिका तंत्र द्वारा त्वरित प्रतिक्रिया की जाती है तो उसे मोचक या रिलीज प्रभाव कहते हैं। जैसे किसी जलाशय में से निकले हुए घोंघे हैं, उस घोंघे को यदि अपन कुचल दें तो उनकी कोशिकाओं से जो फेरोमोन निकलता है वो दूसरे जो घोंघे होते हैं उनके द्वारा पहचान लिया जाता है और उनको वो घोंघे जो है तो उस, उस फेरोमोन्स को पहचान कर अपने आप में डर पैदा हो जाता है उनके, इसलिए वो गहरे पानी में लौट जाते हैं। ये दूसरे घोंघों को कुचला हुआ घोंघा दूसरे घोंघों को पानी के भीतर लौट जाने का संदेश देता है। इसी तरह से ये क्या है, मादा चूहिया के द्वारा स्तन को चाटना, जिससे निकले दूध की गंध से मा, मादा चुईया जो चिड़िया का चुईया है, मादा चुईया जब स्तन को चाटती है उससे दूध निकलता है। उस दूध की जो गंध होती है उससे जो अंधे शिशु होते हैं चूहे के शिशुओं में, वो अंधे शिशु अपने आप जो चुचंकू है दूध पीने वाले वहाँ तक उनको ढूंढ लेते हैं। वो दूध की गंध के कारण होता है। ऐसा मादा चूहा के स्तन को चाटने के कारण जो दूध निकलता है उसकी गंध के कारण अंधे शिशु जो है उसके स्तनों तक पहुँच जाते हैं। फिरोमोन्स के प्रभाव में एक है ली बूट प्रभाव। वर्ष 1955 में वांडरली और एम एल बूट ने जब अनेक मादाओं को एक साथ रहने दिया तो उसने देखा कि उनकी जो एस्ट्रस चक्र है वो एक समय पर पड़ने लगते हैं। यदि मादा को लंबे समय तक नर से दूर रखा जाए तो उसका एस्ट्रस चक्र पूर्णतः रुक जाता है। इसके साथ ही यह भी देखा गया कि नर की गंध या फिर मादा चूहिया, नर की गंध जो है उसको आती है तो मादा चूहिया में एस्ट्रस चक्र जो है वापस प्रारंभ हो जाता है। ये प्रभाव लुई बूट प्रभाव कहलाता है, जिसका अध्ययन 1955 में वांडरली और एम एल बूट ने करा था। यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। फिर हेलेन ब्रूस प्रभाव है। जब कोई अजनबी नर चूहा है उसकी गंध यदि किसी ताज़ा गर्भ धारण करने वाली मादा चूहिया को मिल जाती है तो उसकी गर्भावस्था अवरुद्ध हो जाती है। जबकि मूल नर की गंध जिससे मादा ने गर्भ धारण किया है वो उसको पास में लाते हैं तो उसकी गर्भावस्था अप्रभावित रहती है। अजनबी नर की गंध से प्रोलैक्टिन हार्मोन निकलता है। ये प्रोलैक्टिन के स्राव को निरोधित कर देती है। अजनबी नर की गंध प्रोलैक्टिन हार्मोन के स्रावण को रोक देती है, अतः उसका सामान्य एस्ट्रस चक्र जो है पुनः चालू होता है। इसे एस्टर हेलेन ब्रूस प्रभाव कहते हैं। ब्रूस प्रभाव पहले पाँच दिनों तक ही रहता है। यदि छठे दिन के पश्चात इस प्रकार से कोई नर की गंध गर्भावस्था धारण की हुई चूहिया के संपर्क में आती है तो हेलेन ब्रूस प्रभाव नहीं होता है। अब है फिरोमोन्स का विटन प्रभाव। विटन प्रभाव में होता है कि उन्नीस सौ उनसठ में विटन ने खोजा कि जिन मादाओं को साथ रखा जाता है नरों के, कुछ नरों के पास रखता है तो वे तुरंत कॉपुलेशन या मैथुन नहीं करती है, परंतु अलग रखी हुई मादा जब भी नर मिलता है तो तुरंत ऐसा या कॉपुलेशन करने लगती है। इसे विटन प्रभाव कहते हैं। इसलिए मादाओं के समूह में यदि एक नर को छोड़ दिया जाए तो उसमें कॉपुलेशन नहीं करती है और उनकी इस प्रकार करने की क्रिया जो है समाप्त हो जाती है। इसको विटन प्रभाव कहा जाता है। धन्यवाद। Thank you for watching this video. धन्यवाद।